Hello everyone, this is Shilpi and welcome back to my channel मेरे इस चैनल पर आपको होम डेकोर रिलेटेड वीडियोज DIY, क्राफ्ट आइडियाज और गार्डिनिंग के टिप्स और ट्रिक्स होम डेकोर को, होम मेकोवर्स के वीडियोज और कुकिंग के वीडियोज जो मैं कभी कभी कर लेती हूँ वो सारे आपको इसी चैनल पर एकी चैनल पर मिलेगा अगर आप इन में से किसी चीज़ को मिस नहीं करना चाहते हैं तो प्लेज मेरे चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिएगा और साथी साथ वो बेल बटन जरूर प्रेस कर दिजिएगा ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको साथे साथ नोटिफिकिशन मिल जाए और आप मेरा वीडियो मिस न करें तो चलिए बढ़ते हैं आज के वीडियो के लिए आज का जो वीडियो है यह एक गार्डिनिंग रिलेटिड वीडियो है आजकल का जो माहूल है जो हमारे इनवर्मेंट है वो काफी पॉलूटेड है हमें खुद को ही सास लेने में इतनी तकलीफ होती है तो सोचिए हमारे प्लांस को सास लेने में कितनी तकलीफ होती होगी तो आज मैं आपको दो simple तरीके बताऊंगी जिससे आप अपने plants को healthy रख सकते हैं उन्हें सास लेने में उनके अच्छे breathing के लिए उनको dust free रख सकते हैं तो चलिए मैं आपको बहुत ही simple है और आप में से बहुत से लोग यह करते भी होंगे बट मैं आज आपको वही दो simple चीजें बताऊंगी जिनसे आप अपने plants को बहुत अच्छी तरह से dust free रख सकते हैं और healthy रख सकते हैं तो चलिए देखते हैं सबसे पहला टिप जो मैं हर week follow करती हूँ वो है कि मैं week में एक दिन अपने सारे plants को वश्रूम में ले जाकर अच्छी तरह से sour देती हूँ अच्छी तरह से sour देने से उनके lips में जो भी dust रहते हैं वो clean हो जाते हैं और साथी साथ plants को अच्छी तरह से पानी भी मिल जाता है और इससे मेरे plants बहुत अच्छे रहते हैं अब मेरा next जो मैं follow करती हूँ वो है कि मैं weekly एक दिन plants को sour देती हूँ बट पूरे week में से कोई भी middle of the week कोई भी day ले लीजिए जैसे Wednesday हो या Thursday हो उस दिन मैं क्या करती हूँ कोई एक soft cotton का कप्रई को मैं अच्छी तरह से पानी में भीगो कर और उसे अच्छी तरह से निचोड लेती हूँ फिर उस भीगे वे कप्रे से मैं हर एक leaf को अच्छी तरह से clean करती हूँ बोथ upper side and lower side इससे क्या होता है ना जो lips पर यमे वे dust होते हैं वो हट जाते हैं lips अच्छी तरह से सांस ले पाते हैं और healthy दिखते हैं जैसे कि आप यहां देखिए यह मैंने plant को अभी अभी सारे lips को clean किया है अब देखिए मेरा यह plant कितना healthy दिख रहा है कितना green दिख रहा है अब को मेरे यह simple दोनों टीप अच्छे लगे यूस्फूल लगे तो प्लीज आप इन्हें incorporate करके देखिए कि आपको अपके plants में 100% difference देखने को मिलेगा और thank you everyone for watching my video और हाँ मेरा next video देखना मत बुलिएगा उसमें मैं और कुछ plant related बाते आप सब के साथ share करूँगी तब तक के लिए बाइबाई